दोस्तों, आपने अपने जीवन काल में आखरी बार कब सुना था कि किसी वज़े से पूरे की पूरे देश में कर्फ्यू लग गया हो? चाहे वो चीन के हुबई प्रुवेंस के वोहान शेहर की बात हो या फिर अप इटली, इरान, जर्मनी जैसे देशों की? आपने कब ऐसी चीज़ के बारे में सुना, जिससे लगबग 200 देशों में से 120 देशों में दहशत मच गई हो? दुनिया भर के डो जोन समेत, शेयर मार्किट को ओंधे मुग गिरते हुए कब देखा था? भारत ने पिछली बार कब वर्ल्ड के सभी देशों के वीजास कैंसल कर दिये हो? केवल डिप्लोमाट, ओफिशल, इंटरनाशनल ओगनाईजेशन और एम्प्लोईमेंट डिलेटेड वीजा वाले लोग ही भारत एंटर कर पाएंगे? आज से पहले आपने दोस्तों को रिंग टोन लगाते हुए तो देखा था, पर पूरे देश में सरकार ने अवेर्नेस फैलाने के लिए सभी मोबाइल नेटवर्क्स पे कुरोनावाइरस की लिंग टोन लगा दी हो? इतिहास पे नजर डाली जाए तो ऐसा कुछ 1949 से 1945 में हुई World War II के दौरान ही ऐसी तबाई देखने को मिली थी तब सभी देश आपस में लड़ रहे थे और अब 2020 में सभी देश मिलकर कॉरोनावाइरस के खिलाफ लड़ रहे हैं पहले की लड़ाई बंद करना तो हमारे हाथ में थी लेकिन अब इस बार लगबग तीन मही में हो गए हैं और इस रहस में वाइरस का कोई vaccination, antidote या इलाज नहीं मिल पाया है पता है मैं आप कोई बाते क्यों या दिला रही हूँ क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोग इसको normal खांसी जुका माने बैटे हैं लोग अभी भी इसी खयाल में जी रहे हैं कि भारतियों की immunity strong होती है कुछ नहीं होगा एक हफते पहले तक इसको Chinese virus करके हलके में ले रहे थे और हम इंडियन्स अभी भी सोचे बैटे हैं कि हवन कराके या फिर डेसी नुसकों से हम coronavirus से लड़ लेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, प्लीज प्लीज ऐसे किसे भी भ्रहम में ना रहिए, अफवाउं से बचिए ये जरूरी इसलिए है क्योंकि जागरुपता की अभाव में आंदरप्रदेश के चितोर डिस्टिक में एक व्यक्ती ने कोरोना के डर से फांसी लगा ली और जांच करने पे पाया गया उन्हें बस जुखाम था सीजनल खांसी जुखाम बुखार और कोरोना वाइरस के सिम्टम्स में अंतर समझिए आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट और उमीद कि आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लिया होगा प्ली सपोर्ट करिए क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना ये वीडियोस बनाना बिलकुल पॉसिबल नहीं है दुनिया की बात करे तो WHO यानि की World Health Organization ने कल इस वाइरस को Global Pandemic यानि की वैश्विक महमारी घोशित कर दिया है इटली में 12,000 से जादा लोग इस वाइरस से संक्रमित हैं और 827 लोग इस वाइरस से अपनी जान गवा चुके हैं इरान में 9,000 साउथ कोरिया में लगबग 8,000 लोग इसकी चपेट में हैं इटली शहर इस वक्त बंध है किसी को भी घर से बाहर निकलने की पर्मिशन नहीं है कोई बाहर दिखा तो इस पे कानूनी कारी वाही होगी इरान का तो आपने सुना होगा कि वहां के वाइस प्रेजिडेंट और हेल्थ मिनिस्टर तक कोर्ना वाइरस के चपेट में आ गये थे वही हुआ यूके की हेल्थ मिनिस्टर के साथ उनका टेस्ट भी कल पॉस्टेव आया जर्मनी की चांसलर एंजीला मरकल ने बताया कि जर्मनी की दो तिहाई जनता को कोर्ना वाइरस होने का संदेग है आप सोचिए कितना बड़ा आंकड़ा है यह दुनिया का सबसे पावफुल कहे जाने वाला देश अमेरिका में भी 1300 से जादा मामले पॉस्टेव पाई गए हैं और 38 लोगों के डेथ हो चुकी है 2020 के अंत में नमंबर में होने वाले यूएस प्रेज़ेंट इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए ट्रंप ने कोर्ना से लड़ने के लिए यूएस कॉंग्रेस से 2.5 बिलियन डॉलर्स याने की 200 करोड रुपे का फंड रिलीस करवाया है ट्रंप ने यूए के छोड़ कर सभी यूरोपियन देशों के फ्लाइट्स कांसल कर दी है क्यूंकि वो अच्छे से जानते है कोरना वायरस, इलेक्शन मुद्दा बन सकता है और वो कोई रिस्क नहीं लेना चाते आप सोच रहे होंगे कि ये वायरस ऐसे कैसे इतना फैल गया यही तो मुश्किल है इस वायरस की, जब तक इस वायरस का पता चलता है, इनसान इससे इंफेक्टेड हो चुका होता है जब तक सरकार को पहले मामले की जानकारी मिली, कोरना वायरस उससे कहीं पहले देश के कई शैरों में फैल चुका था और सरकार समेत लोगों को इसकी भनक तक नहीं था क्या ऐसा ही भारत के साथ भी है? बिलकुल हो सकता है देखते ही देखते भारत में 62 केसिस की पुष्टी हो चुकी है और शायद करनाटक राज्यों में पहली मौत भी पेशेंट्स रिपोर्ट आना बाकी है 12 राज्यों में वायरस फैलने के बाद इंडिया में केरल स्टेट हेल्थ एमरजेंसी घोशत करने वाला पहला राज्यों बन गया है अभी तक केरल में 17 केसे सामने आए हैं वहां के स्कूल, कॉलेज और सिनिमा घर सब बंद कर दिये गए हैं मुंबई में कोरोना वायरस के दो नए मामले सामने आए हैं इससे पहले पूने में 8 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और इसी के साथ माहराष्टर में संक्रमित लोगों के संख्या 10 हो गई है अच्छी कबर ये है कि हाइदरबाद सौफ़वेर इंजीनियर के ताजा टेस्ट नेगेटेव आए हैं जल्द ही गांधी हॉस्पिटल से रिहा किया जाएगा दोस्तों अगर आपको मेरे द्वाराई कठी की कई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो आप लोग जब कमेंट करते हैं वीडियो लाइक करते हैं तो हौसला मिलता है अगली वीडियो की त्यारी में जुटने का थांक यू सो मच फॉर लव और सपोर्ट तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में